Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर हम बात करें आज के सेशन की, तो आज यहाँ पे हम लोग मल्टीपल टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, जिस कड़ी में सबसे पहला जो आपका टॉपिक होगा, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स, यानी कि शब्दों का तार्किक क्रम। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका ये पर्टिकुलर टॉपिक, क्योंकि जब हम लोगों ने प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस किया था तो वहां पे हम लोगों ने देखा कि आपको ऑलमोस्ट हर एक शिफ्ट में एटलीस्ट एक क्वेश्चन आपको लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड से देखने को मिल रहा है, यानी कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स पर बेस्ड क्वेश्चन। तो बेसिकली यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चंस की, तो यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स दिए गए होंगे जिनका हमें क्या करना होगा, एक प्रॉपर सीक्वेंस अरेंज करना होगा लॉजिक के आधार पर, कि यानी कि दिए गए शब्द में क्या लॉजिक लग रहा है इसके आधार पर हमें क्या करना होगा, उनको एक प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करना होता है। तो डायरेक्ट ही हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने के वेरियस तरीकों पे मैं बात करूंगा, क्योंकि कई बार ऐसे वर्ड्स यहाँ पे गिवन होते हैं जिन वर्ड्स के साथ में हम फैमिलियर नहीं होते, लेकिन out of the given words कुछ वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जिनके बारे में हम अच्छी तरह से जानते हैं और उनका सीक्वेंस अगर अरेंज करना है तो किस प्रकार से हम अरेंज करते हैं दिए गए ऑप्शंस की हेल्प से, इसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन की, तो देख लेते हैं सबसे पहले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिए गए क्वेश्चन में आपको कुछ वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, आमलेट, बेल्ट, अस्कोट, जुराबे और पगड़ी। तो अगर हम बात करें हिंदी की, तो इन दिए गए वर्ड्स में यहाँ पे हम एटलीस्ट बेल्ट के साथ और अगर बात करें पगड़ी के साथ तो ऑब्वियस सी बात है फैमिलियर होंगे ही होंगे। इंग्लिश की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेल्ट और जुराबों की जगह यहाँ पे आपको दिया गया है सॉक्स, यानी कि इन दो वर्ड्स के साथ में हम क्या है बेसिकली फैमिलियर हैं। हिंदी की हेल्प से यहाँ पे हम समझ पाएंगे टर्बन को और इंग्लिश की हेल्प से यहाँ पे हम समझ पाएंगे जुराबों को, यानी कि मोजो को। ठीक है, अब यहाँ पे आपके कुछ अगर हम बात करें क्लोथ्स दिए गए हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे पगड़ी की, तो पगड़ी जो हम है वो हेड पे पहनते हैं, यानी कि सर पे पहनते हैं, और मोजे जो है वो हम पैरों में, पाँव में यानी कि पहनते हैं। ठीक है, अब अगर हम बात करें इन दो शब्दों की, यानी कि पगड़ी और मोजो की, तो आपका अगर ये सीक्वेंस में हम लगाते हैं टॉप टू बॉटम तो पगड़ी पहले आएगा, अगर हम बॉटम टू टॉप लगाते हैं तो आपका सॉक्स पहले आएगा। अगर हम बात करें इन दोनों शब्दों की तो एक फर्स्ट बनेगा तो दूसरा क्या बनेगा, लास्ट बनेगा। तो दिए गए अगर हम विकल्पों की बात करें, जब हम क्या करते हैं फोर को पहले अगर देखते हैं तो फोर आपको पहले कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रहा है, जो कि आपको किसके लिए दिया गया है वर्ड, सॉक्स के लिए। यानी कि या तो पहले फोर होगा या तो पहले क्या होगा, फाइव होगा, या हम टॉप टू बॉटम जाएंगे या हम कैसे जाएंगे, बॉटम टू टॉप जाएंगे। तो यहाँ पे आपको पहले नंबर पे फाइव एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है, जो कि क्या है, ऑप्शन नंबर सी। आप इसी के साथ में जा सकते थे।
तो ये हो गया तरीका कि जब हम शब्दों के साथ में फैमिलियर नहीं है तब हमें किस प्रकार से क्वेश्चन को क्या करना है, हल करना है। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चंस के साथ में फैमिलियर हो जाते हैं उतना ही क्वेश्चन बनाने में आपको क्या होता है, आसानी होता है। ठीक है, यानी कि आपको आसानी होगी एग्जाम में क्वेश्चन बनाने में। आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे उतने ज़्यादा से ज़्यादा लॉजिक्स और वर्ड्स के साथ में आप फैमिलियर होते चले जाएंगे और क्वेश्चन आप आसानी से बना पाएंगे एग्जाम हॉल में। ठीक है, तो सबसे पहले अब यहाँ पे हम प्रॉपर इसके सीक्वेंस की अगर बात करें तो पगड़ी हो जाएगा सबसे पहले। पगड़ी के बाद अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका अस्कोट। अस्कोट की अगर हम बात करें ऑप्शन में भी आप देख पा रहे हैं, ऑप्शन में आपको थ्री दिखाई दे रहा है, तो ये एक टाई नुमा आपका एक कह सकते हैं कि क्लोथ होता है जो स्कार्फ कह सकते हैं, जो कि गले में बेसिकली पहना जाता है। तो यहाँ पे पांच के बाद आ जाएगा आपका तीन, और तीन के बाद अगर हम बात करें यहाँ पे तो आपका आ जाएगा आमलेट, जो कि आर्म्स पर पहना जाता है। आमलेट के बाद अगर हम बात करें तो आ जाएगा आपका बेल्ट, और बेल्ट के बाद एट लास्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फोर यानी कि सॉक्स, जो कि आपको क्लियरली यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है। तो ये हो गया एक तरीका क्वेश्चन को सॉल्व करने का। बाकी यहाँ पे वर्ड्स को कैसे अरेंज करना है तो उसके यहाँ पे बेसिकली दो तरीके होते हैं, या तो असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर। अब यहाँ पे जैसे कि आपको सीक्वेंस देखने को मिला टॉप टू बॉटम या बॉटम टू टॉप। इसके अलावा भी वेरियस लॉजिक्स के तहत आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो उसको भी मैं क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन करता हुआ चलूंगा कि बेसिकली आपको किन किन लॉजिक्स पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको कुछ सिटीज के नाम दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हैदराबाद, नागपुर, देहरादून, भोपाल, मदुरई और आगरा। जिसमें से अगर हम बात करें तो देहरादून आपका क्या है, कैपिटल सिटी है आपका। अगर हम बात करें तो हैदराबाद कैपिटल सिटी है, एज वेल एज आपका भोपाल भी क्या है, कैपिटल सिटी है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें नागपुर, मदुरई और आगरा की तो ये आपके कैपिटल सिटीज नहीं है। अब इनके हम सीक्वेंस की बात करें तो जैसे कि मैं कह रहा था कि और भी आपके वेरियस लॉजिक पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, यानी कि शब्दों को हमें अलग अलग लॉजिक के आधार पर अरेंज करना हो सकता है। तो अगर हम बात करें इन पर्टिकुलर सिटीज की तो एरिया पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, पॉपुलेशन पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, कैपिटल सिटीज पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर सारे के सारे कैपिटल सिटीज दी गई होती तो यहाँ पे हो सकता था कि किस कैपिटल सिटी, यानी कि कोई कैपिटल सिटी जो है वो जिस स्टेट से बिलोंग करती है वो एरिया वाइज क्या रैंक रखता है या पॉपुलेशन वाइज क्या रैंक रखता है, या फिर मैप में इनके स्थिति के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे देहरादून की तो देहरादून आपका क्या है, उत्तराखंड की राजधानी है, जो कि अगर हम मैप में बात करें दिए गए बाकी के शहरों की अपेक्षा कहाँ होगा, सबसे टॉप पे होगा, यानी कि सबसे टॉप पे अगर हम बात करें तो आपको देहरादून देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें मदुरई, जो कि क्या है, तमिलनाडु का एक शहर है, जिसकी राजधानी क्या है, चेन्नई, वो आपको बॉटम मोस्ट पे देखने को मिलेगा। तो अगर इनकी स्थिति के अनुसार हम इनको क्या करें, अरेंज करें, तो या तो ये तीन से पाँच तक का सीक्वेंस हो सकता है या पाँच से लेकर के तीन तक का सीक्वेंस देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ पे विकल्पों की बात करें तो आपको पाँच से स्टार्ट होते हुए दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और तीन से स्टार्ट होते हुए दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे पाँच से स्टार्ट होने वाले विकल्पों की तो अंत में आपको छह दिखाई दे रहा है, यानी कि तीन आपको देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि ये ऑप्शन तो पहले ही क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट। अगर हम मैप में इनकी स्थिति के अनुसार इनको क्या करेंगे, लगाएंगे। तीन के साथ में आपको दोनों में लास्ट में पांच दिखाई दे रहा है, यानी कि हम टॉप टू बॉटम का सीक्वेंस इसमें फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो मिल जाएगा देहरादून। देहरादून के बाद अगर हम बात करें दिए गए विकल्पों में से तो मिल जाएगा हमें आगरा, यानी कि सिक्स, जो कि आपको ऑप्शन में भी देखने को मिल रहे हैं दोनों बचे हुए विकल्पों में। इसके बाद चार और दो की अगर हम बात करें, ऑप्शन आपके यहाँ पे काफी क्लोज है, चार और दो में यहाँ पे आपको हेर फेर देखने को मिल रहा है। तो चार नंबर पे आपको देखने को मिल रहा है भोपाल और दो नंबर पे आपको देखने को मिल रहा है नागपुर। तो मैप में पहले जो स्थिति होगी वो किसकी होगी, भोपाल की होगी, जब हम कैसे आएंगे टॉप टू बॉटम। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा नागपुर। तो Bhopal is the capital city of Madhya Pradesh. इसके बाद आपको मिल जाएगा नागपुर, फिर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे बचा हुआ आपका हैदराबाद, जो कि क्या है, तेलंगाना की कैपिटल है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका पूरा प्रॉपर सीक्वेंस। मैप में भी हम इन शहरों की स्थितियों को एक बार देख लेते हैं फटाफट से। तो मैप में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे इन शहरों की स्थितियों की ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि तीन छः चार, तीन छः चार आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो यही क्या हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दिए गए प्रश्न के लिए। मैप में भी आप इन शहरों की स्थिति देख सकते हैं, देहरादून हो गया, आगरा हो गया, भोपाल हो गया, नागपुर हो गया, हैदराबाद हो गया और मदुरई देखने को आपको मिल रहा है बॉटम मोस्ट पे। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम यहाँ पे बात करें, cook, morning, lunch, fish, market और डिश, ये आपको वर्ड्स गिवन है। अरेंज करना हमें किसी एक लॉजिक के बेसिस पे। अगर आप यहाँ पे अरेंजमेंट की बात करें तो बेसिकली मछली की अगर हम बात करें, लंच यहाँ पे आपको दिया गया, फिर आपको दिया गया यहाँ पे पकाना। तो मछली पकाएंगे तो कहीं ना कहीं आपका लंच क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें चार के बाद आपको एक फिर तीन देखने को मिलेगा, चार के बाद एक और तीन देखने को मिल रहा है, चार के बाद यहाँ पे ये ऑप्शन हो जाएगा आपका कैंसिल, यानी कि चार के बाद आपको पहले एक मिलना चाहिए फिर आपको तीन देखने को मिलना चाहिए। बाकी के विकल्पों में आपको चार एक तीन दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर हम विकल्पों की बात करें तो जो सबसे पहले आपका वर्ड दिखाई दे रहा है वो आपको पांच चार और दो दिखाई दे रहा है। यानी पांच की बात करें तो बाजार, चार की बात करें तो मछली और दो की बात करें तो यहाँ पे आपका सुबह दिखाई दे रहा है। तो पहले सुबह होगी कि पहले बाजार होगा कि पहले मछली होगी? तो अब ऐसी बात है पहले सुबह होगी फिर आपका बाजार लगेगा। यानी कि सबसे पहले अगर हम बात करें इन तीनों विकल्पों की तो आपको फाइव देखने को मिलेगा, यानी कि आप ऑप्शन नंबर सी के साथ में यहाँ पे जा सकते हैं।
अब हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या ये एक प्रॉपर लॉजिकल सीक्वेंस में हमें देखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो ऑप्शन में आप देख सकते हैं पांच के बाद में दो, यानी कि सॉरी पहले यहाँ पे आपको दो देखने को मिलेगा, बाय मिस्टेक मैंने यहाँ पे पांच कर दिया इसको, ये दो देखने को मिलेगा पहले, यानी कि ऑप्शन नंबर हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, डी की। तो पहले क्या होगा, सबसे पहले होगी सुबह, फिर लगेगा बाजार, यानी कि दो के बाद में देखने को मिलेगा पांच। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें तो चौथे की यहाँ पे बाजार में आपको मिलेगी मछली। मछली को क्या करेंगे आप, कुक करेंगे, यानी कि पकाएंगे। पकाने के बाद आपका व्यंजन तैयार होगा जिसे आप क्या करेंगे, लंच में खाएंगे। यानी कि क्या हो जाएगा प्रॉपर सीक्वेंस two five four one six three, यही हो जाएगा आपका आंसर दिए गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो restaurant, eating, cooking, order food और यहाँ पे सर्व फूड। तो सबसे पहले तो क्या होगा कि आप क्या करते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं। दिए गए विकल्पों की अगर हम बात करें तो एक ही विकल्प में आपको चार देखने को मिल रहा है, बाकी के विकल्पों में आपको सब में वन दिखाई दे रहा है। यानी कि खाना ऑर्डर कैसे करोगे जब रेस्टोरेंट आप जाएंगे। आप कहोगे स्विगी पे भी तो होता है सर, जोमेटो पे भी तो होता है, है ना। तो हम बात करें दिए गए विकल्पों के अनुसार। तो यहाँ पे अगर हम बात करें रेस्टोरेंट की, तो रेस्टोरेंट आप जाते हैं, फिर वहाँ क्या करते हैं आप खाना ऑर्डर करते हैं। जब आप खाना ऑर्डर करेंगे तो खाना क्या किया जाएगा, पहले बनाया जाएगा, पहले परोसा जाएगा या पहले खा लोगे। तो पहले खाना बनेगा, यानी कि रेस्टोरेंट के बाद आएगा यहाँ पे आपका चार, एक के बाद में देखने को मिलेगा चार, जो कि आपको एक ही विकल्प में देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। यानी कि यहाँ पे आप जाएंगे तो ऑर्डर करेंगे, ऑर्डर करने के बाद खाना क्या होगा, बनेगा, बनने के बाद क्या किया जाएगा, परोसा जाएगा और परोसने के बाद आप खाएंगे। तो रेस्टोरेंट हो जाएगा, खाना ऑर्डर करना हो जाएगा, खाना बनाना हो जाएगा, खाना परोसना और फिर आप उसको खाएंगे। यही इसका प्रॉपर सीक्वेंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा दिए गए प्रश्न के लिए। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें, और कमेंट में कमेंट करके बताइए एटलीस्ट कि आपके यहाँ पे कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं, किन किन टॉपिक से रिलेटेड कितने कितने क्वेश्चंस यहाँ पे आपके सही हो रहे हैं। जैसा कि एग्जाम की डेट आ चुकी है, एग्जाम की डेट से रिलेटेड जो भी आपका नोटिफिकेशन है उसका भी वीडियो आप लोगों को मिल चुका है, ठीक है। तो बिल्कुल अभी लग जाइए सीरियस होकर के और सिलेक्शन को कहीं ना कहीं क्या करना है, बिल्कुल सुनिश्चित करना है। तो बात करें अगर यहाँ पे हम ऑप्शन की, तो क्लास, एडमिशन, सर्टिफिकेट, एप्लीकेशन और असेसमेंट। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, सबसे पहले आप आवेदन करते हैं, यानी कि सबसे पहले नंबर पे आ जाएगा एप्लीकेशन, यानी कि फोर क्या हो जाएगा, सबसे पहले हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें आवेदन के बाद, आवेदन के बाद आपको मिलेगा क्या, प्रवेश। प्रवेश में आप जाएंगे, क्लास करेंगे, यानी कि फोर टू वन। इसके अलावा अगर हम बात करें तो फिर क्या होता है आपका, पहले हो जाएगा आवेदन, फिर प्रवेश, फिर वर्ग, फिर आपका आकलन होगा और आपको फिर प्रमाण पत्र दिया जाएगा। यानी कि इसके प्रॉपर सीक्वेंस की बात करें तो four two one five three, four two one five three आपको ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है, जो कि क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए क्वेश्चन के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। आय, रोजगार, सेवानिवृत्ति, साक्षरता, शिक्षा और पदोन्नति। तो सबसे पहले क्या करते हैं आप, शिक्षा ग्रहण करते हैं, डायरेक्ट रोजगार नहीं। सबसे पहले आप क्या करते हैं, शिक्षा ग्रहण करते हैं, यानी कि सबसे पहले नंबर पे आपको देखने को मिलेगा फाइव। इसके अलावा अगर हम बात करें तो शिक्षा के बाद क्या होगा, तो शिक्षा के बाद आप यहाँ पे करेंगे साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू। इंटरव्यू के बाद मिलती है आपको जॉब यानी कि रोजगार। रोजगार की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है, तो हो जाएगा रोजगार। रोजगार के बाद अगर हम बात करें तो रोजगार मिलने के साथ ही क्या होता है आपका आय आना शुरू होती है, यानी कि हो जाएगा वन। और आय आने के बाद क्या होता है, आपकी पदोन्नति होती है। और एट लास्ट क्या होता है, रिटायरमेंट यानी कि सेवानिवृत्ति, जो कि आपको तीन नंबर पे दिखाई दे रहा है। प्रॉपर सीक्वेंस की बात करें तो five four two one six three, five four two one six three आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है, जो कि क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न में आप देख सकते हैं योजना, दुकान, मॉल, ड्राइव और वापसी। तो दिए गए विकल्पों में हम पता है वापसी कब होगी, सबसे लास्ट में होगी। वापसी की अगर हम बात करें तो पांच आपको कहाँ दिखाई देना चाहिए, लास्ट में दिखाई देना चाहिए, जो कि आपको एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है, जो कि क्या है option number C. Proper sequence की बात करें तो सबसे पहले आप बनाएंगे योजना। योजना के बाद आप क्या करेंगे, ड्राइव करके पहुंचेंगे। कहाँ पहुंचेंगे, मॉल में। मॉल में क्या होती है, दुकानें होती हैं, दुकानों पे शॉपिंग करेंगे, फिर क्या होगी, वापसी होगी, जो कि आप ऑप्शन नंबर सी में क्लियरली इसका एक सीक्वेंस देख सकते हो और एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चलिए, काफी कॉमन सा क्वेश्चन है, कई बार इस क्वेश्चन पे हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अलग अलग सेशंस में। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसके सीक्वेंस की, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले होगा विज्ञापन, यानी कि जब आप विज्ञापन देखते हैं तो आप क्या करते हैं, आवेदन करते हैं। तो सबसे पहले मिलेगा यहाँ पे पांच, फिर आपको देखने को मिलेगा छह। आवेदन करने के बाद क्या होगा, आपका साक्षात्कार होगा यानी कि इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद आपका सिलेक्शन यानी कि चयन किया जाएगा, और चयन किया जाने के बाद आप क्या करेंगे, नियुक्त होंगे, नियुक्ति होगी आपकी। और इसके बाद आप क्या करेंगे, प्रोबेशन पीरियड सर्व करेंगे यानी कि परीक्षा, जो कि क्या है यहाँ पे आपका लास्ट ऑप्शन बनता है। यानी कि प्रॉपर सीक्वेंस की बात करें तो five six two three four one, five six two three four one option number A में आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं।
चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। ब्रह्मांड, चेन्नई, विश्व, एशिया और तमिलनाडु। तो अभी अभी मैंने आपको दूसरे ही क्वेश्चन में बताया था कि तमिलनाडु की कैपिटल क्या है, चेन्नई है, यानी तमिलनाडु क्या है, राज्य है, चेन्नई क्या है आपका सिटी है। सबसे अगर हम बात करें यहाँ पे पहले तो क्या हो जाएगा, आपको ब्रह्मांड देखने को मिलेगा। ब्रह्मांड के अंतर्गत क्या आएगा, तो ब्रह्मांड के अंतर्गत आएगा आपका विश्व, विश्व के अंतर्गत आएगा आपका एशिया, एशिया के अंतर्गत आएगा आपका क्या, तमिलनाडु, और तमिलनाडु के अंतर्गत आएगा आपका चेन्नई। यानी कि प्रॉपर इसके हम सीक्वेंस की बात करें तो one three four five two, one three four five two आपको दिख, आ, देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर डी में, वन थ्री फोर फाइव टू, यही क्या हो जाएगा आपका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा दिए गए वर्ड्स का। चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आप बनाएंगे किसको, या तो हो सकता है सबसे बड़ी इकाई पहले या हो सकता है सबसे छोटी इकाई पहले। तो सबसे छोटी इकाई की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको परिवार सदस्य देखने को मिल रहा है, और सबसे बड़ी इकाई की बात करें तो देश देखने को मिल रहा है। या तो पहले तीन होगा या तो पहले पांच होगा। तो सभी में आपको पहले तीन दिखाई दे रहा है, यानी कि हम छोटे यहाँ पे बात करेंगे इकाई की तो सदस्य हो जाएगा, सदस्य से क्या बनता है, परिवार बनता है, परिवार से बनता है समुदाय, समुदाय से बनता है इलाका, और इलाके से बनता है देश। यानी कि तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो चार पाँच आपको ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। शोल्डर, रिस्ट, एल्बो, पाम और फिंगर, या तो आप कहां जाएंगे, टॉप टू बॉटम या फिर बॉटम टू टॉप। तो अगर हम टॉप की बात करें तो जो भी यहाँ पे आपको दिए गए वर्ड्स हैं सबसे टॉप पे होगा आपका कंधा यानी कि शोल्डर, और सबसे बॉटम में आपको देखने को मिलेगा फिंगर। तो या तो एक के साथ में आप स्टार्ट कर सकते हैं या तो पांच के साथ में, तो एक के साथ में कहीं भी स्टार्टिंग होती हुई दिखाई नहीं दे रही, तो आंसर आपका क्लियरली यहाँ पे ऑप्शन डी देखने को मिलेगा। पांच के बाद चार, यानी कि अगर हम बात करें उंगली, उंगली के बाद आपको देखने को मिलेगा हथेली, हथेली के बाद कलाई, कलाई के बाद कोहनी, और कोहनी के बाद में कंधा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे दिया गया है अक्षर, शब्द, वाक्य, वाक्यांश। तो काफी आसान सा क्वेश्चन है। सबसे पहले हो जाएगा अक्षर, अक्षर से बनते हैं शब्द, शब्दों से बनेगा वाक्यांश। यहाँ पे क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है वाक्य का अंश, यानी कि उसका एक पार्ट, उसका एक टुकड़ा। तो ऑब्वियस सी बात है उसका जो पार्ट है, टुकड़ा है, वो उससे पर्टिकुलर वाक, वाक्य दिए गए यानी कि शब्द से क्या होगा, छोटा ही होगा। तो पहले होगा अक्षर, फिर होगा शब्द, फिर होगा वाक्यांश, यानी कि दो तीन एक और चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। कुंजी, द्वार, ताला, कमरा और चालू करना, यानी कि स्विच ऑन करना। ठीक है, यहाँ पे अगर हम सीक्वेंस की बात करते हैं तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा कुंजी, यानी कि अगर हम बात करें की की तो आपको दो विकल्पों में दिखाई दे रहा है कुंजी। सेकंड नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है द्वार या फिर ताला। तो पहले क्या होगा, पहले द्वार होगा कि पहले ताला होगा? तो चाबी से आप क्या करते हैं, ताले को खोलते हैं, यानी कि एक के बाद आपको तीन देखने को मिलेगा। ताला खुलने के साथ ही आप द्वार खोलेंगे, द्वार खोलने के साथ ही आप क्या करेंगे, कमरे में एंटर करेंगे और फिर आप स्विच ऑन करेंगे। यानी कि कुंजी के बाद मिलना चाहिए ताला, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है। यही क्या हो जाएगा, राइट सीक्वेंस हो जाएगा दिए गए क्वेश्चन में वर्ड्स का। अगला जो हम लोग यहाँ पे टॉपिक डिस्कस करेंगे वो आपका होने वाला है mathematical operations, यानी कि mathematical operations पर बेस्ड क्वेश्चंस की हम लोग चर्चा करेंगे। क्या अप्रोच होना चाहिए, कैसे इन क्वेश्चंस में हम अपना समय बचा सकते हैं, इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सीधे आते हैं हम लोग यहाँ पे प्रश्न में। प्रश्न की अगर हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बोर्ड मास का रूल फॉलो करेंगे। बोर्ड मास का रूल पहले समझ लीजिए क्या होता है। सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर ऑफ को। तो ना तो यहाँ पे आपको इन जनरल ब्रैकेट देखने को मिलेगा, ना तो ऑफ देखने को मिलेगा। बेसिकली हम लोग यहाँ पे डिवाइड, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन पे काम करेंगे। यानी कि सबसे पहले हम लोग करेंगे डिवीजन को सॉल्व, फिर हम लोग करेंगे मल्टीप्लिकेशन, फिर हम लोग करेंगे एडिशन और एट लास्ट हम लोग करेंगे सब्ट्रैक्शन। क्लियर? ये हमारा सीक्वेंस होना चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने का। अब इन क्वेश्चंस में हम समय कैसे बचा सकते हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जो विकल्प दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे क्या करना, हमें इनके जगह पे दिए गए चिन्हों का इस्तेमाल करके बताना है कि कौन सा वाला इक्वेशन आपका, यानी कौन से वाले चिन्हों के सीक्वेंस को हम रखें जिससे आपका इक्वेशन क्या हो जाए, करेक्ट हो जाए। तो कुछ बातों को ध्यान रखिए। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, डिवीजन के साइन को लेकर के चेक करेंगे और दूसरा यहाँ पे जो प्रायोरिटी होगा इक्वल्स टू जहाँ पे एट लास्ट दिया गया है उसको हम लोग प्रायोरिटी देंगे। दो हम लोग यहाँ पे नियम याद रखेंगे। सबसे पहले हम लोग डिवीजन के साइन को प्रायोरिटी देंगे, उससे बन रहा है एक होल डिजिट आ रही है तब तो ठीक है, नहीं आ रही तो उसको हम लोग क्या करेंगे, होल्ड पे रखेंगे। एलिमिनेट नहीं करना ऑप्शन को, हमें क्या करना है, होल्ड पे रखना है। तरीका मैं बताऊंगा, देखिए कैसे काफी आप यहाँ पे अपना टाइम बचा सकते हैं। सबसे पहले आपको अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करें तो डिवीजन का साइन यहाँ पे आना चाहिए, यानी कि 11 डिवाइडेड बाई 6, तो यहाँ पे आपको एक होल डिजिट में वैल्यू नहीं मिलेगी, यानी कि ये ऑप्शन क्या कर देंगे हम, होल्ड पे रख लेंगे। मैंने कहा किसी को भी एलिमिनेट नहीं करना, यानी कि ये चला गया कहाँ, होल्ड पे। सेकंड ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपको डिवाइडेड बाई सेम पोजीशन पे दिख रहा है, तो इसको भी हम कहाँ रखेंगे, होल्ड पे रखेंगे। थर्ड ऑप्शन की बात करें तो डिवाइडेड बाई आपको यहाँ पे पहले चिन्ह के तौर पे देखने को मिल रहा है, यानी कि 42 डिवाइडेड बाई 7 करेंगे तो एक हमें होल डिजिट में वैल्यू मिल रही है जो कि क्या है, 6 है, तो यानी कि इस ऑप्शन के साथ में हम जा सकते हैं। यानी कि पहली जो प्रायोरिटी होगी हमारी वो होगी ऑप्शन नंबर सी के साथ में, और इक्वल्स टू का साइन भी आपको लास्ट में यहाँ पे लगता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इस साइन के साथ में हम पहले जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर हम इस साइन के साथ में जाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के साथ में अगर हम जाते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है डिवाइडेड बाय, फिर आपको देखने को मिल रहा है प्लस, फिर आपको देखने को मिल रहा है माइनस, यहाँ पे देखने को मिल रहा है मल्टीप्लाई और यहाँ पे देखने को मिल रहा है इक्वल्स टू। क्लियर? तो हमने कहा सबसे पहले क्या करेंगे, डिवीजन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी हमें सिक्स, फिर मिलेगा हमें प्लस, फिर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्या sixty four minus eleven into six करोगे कितना हो जाएगा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा और इक्वल्स टू में आपको दिखाई दे रहा है क्या फोर। ओरली आप इसको सॉल्व कर सकते थे, लेकिन एक बार यहाँ पे तरीका आप देख लीजिए। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है 64 प्लस का और यहाँ पे 66 माइनस का, यानी कि माइनस का बचेगा आपका टू, यहाँ पे है सिक्स आपका प्लस का माइनस का टू, यानी कि बचेगा क्या आपका प्लस का फोर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर सी के साथ अगर आप जाते हैं तो आपका इक्वेशन करेक्ट बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इन्हीं तरीकों को हम लोग बाकी के क्वेश्चंस पे भी अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि आप कैसे यहाँ पे अपना समय बचा सकते हैं। <coughs> सॉरी, बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले यदि हम क्वेश्चन की बात करें तो सेम अप्रोच यहाँ पे भी हम फॉलो करेंगे। सबसे पहले हमने कहा कि क्या करेंगे, हम डिवीजन वाले साइन के साथ जाएंगे ही जाएंगे, साथ ही साथ हम लास्ट में इक्वल्स टू वाले ऑप्शन के साथ भी जाएंगे, प्रायोरिटी हम उसको देंगे, बाकी को हम होल्ड पे रखेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें डिवीजन का साइन सबसे पहले अगर हम रखते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए को हम क्या कर रहे हैं होल्ड पे रख रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी के साथ में हम जा रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम डिवाइडेड बाई का साइन रखते हैं तो ये हमें डिवाइड होता हुआ दिखाई देगा, यानी कि 60 डिवाइडेड बाई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी 30 हो जाएगी। यहाँ पे हमें दिखाई देगा प्लस, फिर हमें दिखाई देगा मल्टीप्लाई, यानी कि थ्री सिक्स कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा। यहाँ पे वैल्यू आ गई 30 और यहाँ पे आ गई 18, यानी कि 30 प्लस 18 करोगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो हो जाएगी आपकी 48। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है माइनस, यानी कि माइनस फाइव करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितना 43, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। और ये आपके सभी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो एग्जाम में आप कैसे अपना टाइम बचा सकते हैं स्मार्ट अप्रोच को फॉलो करके, यहाँ पे आप क्वेश्चन में देख पा रहे हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे ऑप्शंस के साथ अगर हम जाएं तो पहले ऑप्शन को हम अभी छोड़ देंगे क्योंकि लास्ट में इक्वल्स टू नहीं है, दूसरे ऑप्शन को भी हम छोड़ देंगे। तीसरे ऑप्शन की बात करें तो हम यहाँ पे डिवाइडेड बाय वाले साइन को चेक करेंगे, जो कि यहाँ पे आपका आ रहा है thirty eight divided by twenty three की जगह पे। अगर हम बात करें 38 को आप 23 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि सिक्स टाइम में ये क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे वैल्यू आपकी बन जाएगी कितना सिक्स। इसके अलावा अगर हम बचे गए बचे हुए यहाँ पे चिन्हों की बात करें तो ये हो जाएगा आपका प्लस और ये देखने को मिलेगा आपको माइनस इक्वल्स टू यहाँ पे आपका ट्वेंटी बन रहा है। तो क्या इन साइन के साथ में इक्वेशन करेक्ट हो रही है? तो यहाँ पे इसको हम फटाफट से चेक करेंगे। यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी सिक्स, यहाँ पे आप सिक्सटी एट प्लस सिक्स करोगे तो कितना हो जाएगा, 68 प्लस यहाँ पे आप करेंगे सिक्स तो हो जाएगा 74 और माइनस करेंगे आप 54 तो वैल्यू बन जाएगी 20, यानी कि ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे करेक्ट करेक्ट बनती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि यहाँ पे अगर हम आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। जहां पे आप अपना समय क्या कर सकते थे, बचा सकते थे बाकी के ऑप्शंस को होल्ड करके, या फिर अगर हम बात करें तो वो होल्ड पे है तो एलिमिनेट भी एक तरीके से हो रहे हैं, लेकिन हमें डायरेक्टली एलिमिनेट नहीं करना, क्योंकि कई बार पॉइंट वाले आपके जो यहाँ पॉइंट वाली जो वैल्यूज होती है वो भी मल्टीप्लाई करके एक होल डिजिट में कन्वर्ट होती हुई आपको दिखाई देगी। तो इस प्रकार के प्रश्न भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले अगर हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो आपने देखा कि हम सिंबल्स के साथ में, यानी कि हम बात करें अगर चिन्हों के साथ में, तो वहां पे तो आप अपना समय बचा सकते हैं स्मार्ट अप्रोच को फॉलो करके, लेकिन क्या यहाँ नंबर्स के, अगर हम बात करें केस में नंबर्स को इंटरचेंज जब किया जाता है तो क्या यहाँ पे भी हम अपना समय बचा सकते हैं? तो यहाँ पे भी आपको कोई नई बात सीखने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे भी आपको सेम अप्रोच को फॉलो करना है और यहाँ पे भी आप विद इन सेकेंड्स क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं बाय एलिमिनेटिंग, और you can say आप ऑप्शंस को होल्ड करके यहाँ पे दूसरे विकल्पों को पहले प्रीफर करेंगे जहां पे आपके मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पहले विकल्प की तो 9 और 36 यानी कि 36 आपको दिखाई दे रहा है, तो इनको अगर हम आपस में क्या करें, इंटरचेंज करें तो, तो अगर आप यहाँ पे 9 की जगह पे रखते हैं 36 और यहाँ पे रखते हैं आप 9, तो 81 को जब आप 36 से डिवाइड करेंगे तो आपको एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं देगी। यहाँ पे आ जाएगा नाइन बाई फोर जो कि आपको मिलेगा यहाँ पे होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं देगी, यानी कि यहाँ पे मिल जाएगा आपको साढ़े चार का था टू पॉइंट टू फाइव। ठीक है, अब हम बात करेंगे अगले विकल्प की। अगले विकल्प में आपको दिया गया है 36 एंड 14। अगर हम 36 और 14 को रिप्लेस करें तो यहाँ पे अगर हम कर दें 14 और यहाँ पे हम कर दें 36, तो देखते हैं फटाफट यहाँ पे हो जाएगा आपका 81 divided by 9 minus 88 divided by 4 plus का 36 प्लस का यहाँ पे 22 प्लस 7 और इक्वल्स टू आपको दिखाई दे रहा है 169। यही आपका इक्वेशन बन जाएगा अगर हम इन नंबर्स को आपस में क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं तो। अब इन नंबर्स को कैसे सॉल्व करना है ये भी फटाफट से देख लेते हैं। यानी कि 81 डिवाइडेड बाई 9 की वैल्यू हो जाएगी 9, 9 इंटू 14 करोगे तो वैल्यू हो जाएगी 126। 126 माइनस क्या करना है, 88 डिवाइडेड बाई 4 करोगे तो आ जाएगा कितना 12। यहाँ पे अगर हम बात करें प्लस में 36, फिर आपको प्लस में देखने को मिलेगा कितना 29 इक्वल्स टू 169। तो यूनिट डिजिट की अगर हम बात करें तो देखो 6 6 12 12 और 9 21, यानी कि 11 में से 2 गया 9, यानी कि यूनिट डिजिट भी आपको 9 बनती हुई दिखाई दे रही। तो फटाफट से इसको अगर आप पूरा सॉल्व करना चाहिए, यूनिट डिजिट नहीं बनती तो हम क्या करते हैं अगले ऑप्शन पे मूव कर जाते। यूनिट डिजिट मिल रही इसलिए यहाँ पे आप इसको वेरीफाई करने के लिए पूरा सॉल्व कर सकते हैं। यानी कि 6 6 12 और 9 21, कैरी जाएगा 2, तो 2 2 हो जाएगा 4, 4 3 7, 7 2 9, और यहाँ पे आपका हो जाएगा एक सौ इक्यानवे माइनस यहाँ पे आपका था ट्वेंटी टू, सॉरी यहाँ पे आपका था एटी एट डिवाइडेड बाई फोर, ये था आपका ट्वेंटी टू। अब नाइन्टी वन माइनस करेंगे कितना, ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे ग्यारह में से दो जाएगा तो बचेगा कितना, नौ, और आठ में से दो जाएगा तो छः, और यहाँ पे एक, यानी कि वन सिक्सटी नाइन क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे करेक्ट इक्वेशन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वेरियस टाइप से आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें यहाँ पे तो फिर से आपको चिन्हों पर आधारित प्रश्न दिखाई दे रहा है, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे ऑप्शंस की तो पहले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो डिवाइडेड बाई आपको सबसे पहले दिखाई दे रहा है, यानी कि सिक्स को टेन से डिवाइड करोगे तो एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसलिए इसको हम करेंगे होल्ड। नेक्स्ट आपको तीसरे नंबर पे दिखाई दे रहा है डिवाइडेड बाई का साइन एक दो तीन, यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो आपको एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसको भी हम करेंगे होल्ड। तीसरे ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आपको सेकंड नंबर पे डिवाइडेड बाई का साइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भी आपकी एक होल वैल्यू नहीं बनेगी, इसको भी हम करेंगे होल्ड। और अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर डी की तो यहाँ पे आपको चौथे नंबर पे डिवाइडेड बाई का साइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अगर हम 162 को 9 से डिवाइड करते हैं तो आपका एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही है, नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, यानी कि एटीन बार में ये क्या हो जाएगा आपका डिविजिबल हो जाएगा। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे इस ऑप्शन के साथ में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा प्लस, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा माइनस और यहाँ पे मिलेगा मल्टीप्लाई, यानी कि ये वैल्यू हो जाएगी 60, यहाँ पे हो जाएगा माइनस का 55 और प्लस का हो जाएगा 18। तो 60 प्लस 18 की बात करें तो हो गया 78 और 78 में से आप 55 माइनस करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी आपको कितना 23। आठ में से पाँच जाएगा तीन, सात में से पाँच जाएगा दो। तो देखा आपने कि किस प्रकार से आप अपना समय बचा सकते हैं। Most probably most of the case में आपको इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हुए दिखाई देंगे और ज़रूरी नहीं कि 100% टाइम ऐसा हो, कई बार आपको ऐसा भी हो सकता है कि आप ऊपर से यहाँ पे ऑप्शन चेक करते हुए जा रहे हैं तो आपको लास्ट ऑप्शन देखने को मिले, but most of the time आप यहाँ पे अपना समय बचाएंगे और कहीं ना कहीं क्वेश्चन को कम से कम समय में आप बना पाएंगे। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो डिवाइडेड बाय आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, लेकिन इक्वल्स टू आपको मिड में दिखाई दे रहा है, तो इसको हम रखेंगे कहाँ, होल्ड पर। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो आपको डिवाइडेड बाय सेम पोजीशन पे दिखाई दे रहा है, लेकिन इक्वल्स टू लास्ट में है, तो इस ऑप्शन के साथ में हम जा सकते हैं। इस ऑप्शन को हम पहले चेक करेंगे, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन कुछ इस प्रकार से बनेगा। साइन चेंज, साइन को यहाँ पे पुट करने के बाद 36 माइनस फिर यहाँ पे प्लस नाइन के बाद में मल्टीप्लाई और एट लास्ट आपका बनेगा यहाँ पे माइनस और इनके बीच में है प्लस, ठीक है। चलिए बनाते हैं। 63 डिवाइडेड बाई 9 करोगे तो 7 टाइम्स में जाएगा, 7 मल्टीप्लाइड बाई 11 करोगे तो कितना हो जाएगा 77, 77 माइनस सिक्स प्लस थ्री करोगे कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा, इक्वल्स टू का 90। इधर का देख लेते हैं वैल्यू, तो 36 माइनस 14 करोगे तो 6 में से 4 जाएगा 2 और यहाँ पे 3 में से 1 जाएगा तो 2 और ये हो जाएगा प्लस। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 7 2 9 और 9 में से 9 जाएगा यूनिट डिजिट 0, यानी कि इस ऑप्शन के साथ में हम जा सकते हैं, इसको आगे हम चेक करेंगे। तो 77 प्लस 2 करोगे यहाँ पे हो जाएगा 9 और यहाँ पे 7 प्लस 2 करोगे तो ये हो जाएगा 9, 99। 99 माइनस 9 करोगे तो वैल्यू बनेगी 90, यानी कि यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि आपका एक ही ऑप्शन के साथ में जाने पर आपका क्वेश्चन बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो सभी में आपको जो डिवाइडेड बाई है वो पहले ही प्लेस पे दिखाई दे रहा है, यानी कि आप डिवाइडेड बाई के आधार पे ऑप्शंस को एलिमिनेट नहीं कर सकते। अगर हम बात करें इक्वल्स टू की, तो इक्वल्स टू के आधार पर हम दो ऑप्शंस को यहाँ पे होल्ड पे रखेंगे, सिर्फ होल्ड पे रखेंगे, और तीसरा ऑप्शन भी आपको यहाँ पे equals to, sorry option number B और ऑप्शन नंबर डी को हम होल्ड पे रखेंगे, यानी कि हम जाएंगे पहले और तीसरे ऑप्शन के साथ में। तो पहले ऑप्शन की बात अगर हम करें तो एट वन ज़ा एट बचेगा सिक्स, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर बचेगा आपका फाइव और एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, वन एट्टी सेवन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। फिर अगर हम बात करें इसके बाद, तो इसके बाद आपको देखने को मिल रहा है प्लस का थर्टीन और माइनस का फोर्टी मल्टीप्लाइड बाई फाइव और इक्वल्स टू का जीरो। देख लेते हैं तो 187 में जब हम 13 जोड़ेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे 200 और यहाँ पे माइनस करना हमें 45 ज़ा, ये हो जाएगी 200 इक्वल्स टू जीरो हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो यहाँ पे भी आप समय बचता हुआ अपना देख पा रहे हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। यहाँ पे भी आप डिवाइडेड बाई के आधार पे किसी ऑप्शन को होल्ड पे या एलिमिनेट नहीं कर सकते, तो यहाँ पे हम पहले ऑप्शन को रखेंगे होल्ड पे, तीसरे ऑप्शन को रखेंगे होल्ड पे, हम दूसरे और चौथे ऑप्शन के साथ में यहाँ पे जाएंगे। दूसरे ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिवाइडेड बाई आपको दिखाई दे रहा है दूसरे नंबर पे, मल्टीप्लाई आपको दिखाई दे रहा है पहले नंबर पे, प्लस आपको दिखाई दे रहा है तीसरे नंबर पे, माइनस आपको चौथे नंबर पे और इक्वल्स टू आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है। तो अगर हम यूनिट डिजिट की बात करें तो यूनिट डिजिट से इसको हम चेक कर सकते हैं। कैसे चेक कर सकते हैं, देखो यहाँ पे हो जाएगा थ्री, थ्री में जब एट्टी से मल्टी, एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा यूनिट डिजिट आपका फोर, फोर के बाद में प्लस का फाइव करोगे तो यूनिट डिजिट नाइन, माइनस का सिक्स करोगे तो यूनिट डिजिट थ्री आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो कैसे, तीन हो गया, ये हो गया अट्ठारह, अट्ठारह गुणे तीन करोगे हो जाएगा चौवन, चौवन प्लस पाँच करोगे तो हो जाएगा कितना फिफ्टी नाइन, और फिफ्टी नाइन माइनस सिक्स करोगे तो हो जाएगा कितना फिफ्टी थ्री, यानी कि इस ऑप्शन के साथ आप जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे डिवाइडेड बाय आपको पहले नंबर पे दिखाई दे रहा है, यानी कि इस आ, इसके आधार पे हम इसको एलिमिनेट तो नहीं करेंगे, यानी कि इस ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। तो अड़तालीस बटे बारह अगर हम करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा चार, फिर आपको दिखाई दे रहा है मल्टीप्लाई तो आठ चौक हो जाएगा बत्तीस, फिर आपको दिखाई दे रहा है प्लस का पंद्रह, बत्तीस प्लस पंद्रह हो जाएगा सैंतालीस, सैंतालीस माइनस तीन करोगे तो हो जाएगा चौवालीस, आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो कैसे eighteen forty eight divided by twelve करोगे तो वैल्यू मिलेगी फोर, फोर एट अगर करोगे यहाँ पे तो हो जाएगा thirty two, thirty two plus fifteen करोगे तो हो जाएगा forty seven, forty seven plus sorry forty seven minus का थ्री करोगे तो हो जाएगा कितना फोर्टी फोर, फोर्टी सेवन माइनस का थ्री करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितना फोर्टी फोर, यानी कि इस ऑप्शन के साथ आप यहाँ पे जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। देख लीजिए कैसे, यहाँ पे हो जाएगा डिवाइडेड बाय, यहाँ पे हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई, यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस, यहाँ पे हो जाएगा माइनस, और ये हो जाएगा इक्वल्स टू। तो 48 डिवाइडेड बाई 12 करोगे तो वैल्यू मिलेगी 4, फिर 4 इंटू एट करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी आपको 32, 32 प्लस 15 करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी आपको कितना 47, और माइनस का 3 करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितना 44, जो कि आपको करेक्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो फोर्टी फोर्टीन के बाद सॉरी यहाँ पे अगर हम पहले ऑप्शन के साथ जाते हैं तो फोर्टीन के बाद यहाँ पे सेवन दिखाई दे रहा है और पहले ही नंबर पे यहाँ पे आपको डिवाइडेड बाई का साइन दिखाई दे रहा है, इक्वल्स टू सभी में लास्ट में है। डिवाइडेड बाई के आधार पे देखते हैं कि कौन कौन से ऑप्शंस को हम यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। तो पहले ऑप्शन के साथ में यहाँ पे आपको होल्ड होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि एक होल वैल्यू मिल रही है। तो इस ऑप्शन को हमें क्या कर लेना है, चेक कर लेना है। यहाँ पे आएंगे हम, माइनस मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा हमें प्लस, यहाँ पे मिलेगा हमें मल्टीप्लाई, और फिर देखने को मिलेगा हमें इक्वल्स टू। तो मैंने कहा सबसे पहले क्या करेंगे, यूनिट डिजिट के बेसिस पे हम इसको पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे। अगर यूनिट डिजिट नहीं मिलता है तो हम आगे इसको सॉल्व नहीं करेंगे। यूनिट डिजिट मिल रहा है हमें जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा टू, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो नौ त्रिक सत्ताईस यानी कि सात, फिर सात में यहाँ पे अगर आप बात करें तो सात नौ सात हो जाएगा सोलह, और सोलह काफ़ी यहाँ पे आपको वैल्यू माइनस में दिखाई दे रही है, तो ऑब्वियस सी बात है आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। यानी कि यहाँ पे देखो कैसे यूनिट डिजिट यहाँ पे आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है।
कैसे? अगर यहाँ पे हम बात करें 133 मल्टीप्लाइड बाई 19 की, तो ऑलरेडी आपकी वैल्यू काफी ज्यादा हो जा रही है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें 14 डिवाइडेड बाई 2 की, तो यहाँ वैल्यू मिल रही है आपको 2। माइनस की अगर हम बात करें तो केवल और केवल क्या है यहाँ पे 39 है, और प्लस की बात करें तो वैल्यू आपकी काफी ज्यादा है कंपैरिजन टू 130, तो इसको पूरा का पूरा आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए, पूरा का पूरा अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो क्या यहाँ पे वैल्यू 130 मिलेगी? 130 से कहीं ज्यादा आपको वैल्यू बनती हुई दिखाई देगी, यानी कि आप ऑलरेडी 130 से ज्यादा की वैल्यू को 19 टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हो और उसमें से केवल और केवल यहाँ पे आपको माइनस जो करना है वो कितना करना है, अगर इस 2 से भी इसको कैंसिल करते हैं तो 37, तो ऑलरेडी यहाँ पे वैल्यू आपको काफी ज्यादा बनती हुई दिखाई देगी। यानी कि अब हम जाएंगे अगले ऑप्शन के साथ। अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें यहाँ पे तो डिवाइडेड बाई आपको दिखाई दे रहा है फोर्थ नंबर पे, यानी कि यहाँ पे 133 डिवाइडेड बाई 19 आपका बनता हुआ दिखाई देगा। अगर यहाँ पे हम बात करें तो कितने टाइम्स में जाएगा, तो ये आपका 7 टाइम्स में डिविजिबल होगा। फिर अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाई, यहाँ पे आएगा आपका माइनस और फिर आएगा आपका प्लस। क्लियर? मल्टीप्लाई करोगे तो 14 सेवन कितना होता है, तो 7 टेन होता है आपका 70, 7 फोर होता है 28, यानी कि ये वैल्यू बनेगी आपकी 98। 98 में आप क्या करोगे, 39 को माइनस करोगे और 7 को प्लस करोगे तो क्या यहाँ पे वैल्यू आपको 130 बनती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे भी आपको वैल्यू 130 बनती, 130 बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। अब हम बात करेंगे ऑप्शन नंबर सी की। तो ऑप्शन नंबर सी में भी आपको यहाँ पे 14 डिवाइडेड बाई 7 की वैल्यू कितनी बनती हुई दिखाई दे रही, 2 बनती हुई दिखाई दे रही, लेकिन यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं फिर से यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जिस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर ए एलिमिनेट हो गया उसी प्रकार से ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी की। तो ऑप्शन नंबर डी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको पहले नंबर पे मल्टीप्लाई, चौथे नंबर पे यहाँ पे डिवाइडेड बाय, सेकंड नंबर पे प्लस और यहाँ पे आपको माइनस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आपने देखा कि इस क्वेश्चन में कितना टाइम आपको लग रहा है। मैंने कहा कि मोस्ट प्रोबेबली आपके क्वेश्चंस क्या होते हैं, जो तरीका मैंने आपको बताया उसके बेसिस पे एलिमिनेट हो जाते हैं, लेकिन अगर आपका हर क्वेश्चन में इतना ही समय अगर आप लगाते हैं तो आप देख पा रहे हैं कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आपको कितना समय यहाँ पे देना पड़ सकता है। तो तरीका मैंने बताया है, फॉलो करिए, मोस्ट ऑफ द टाइम आपका वो तरीका अप्लीकेबल होता हुआ दिखाई देगा आपके क्वेश्चन पे और कहीं ना कहीं आप अपना समय बचा पाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 14 सेवन की वैल्यू हमें मिली थी कितनी, 98। 98 में क्या करना है, यहाँ पे हमें 133 डिवाइडेड बाय 19 की वैल्यू मिली थी हमें 7, प्लस का है 39, यहाँ पे हो जाएगा माइनस, तो 39 माइनस 7 करोगे तो हो जाएगा 32 और 98 प्लस 32 करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी 130, जो कि यहाँ पे करेक्ट आपको होती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की।
अगले प्रश्न में भी यहाँ पे नंबर्स को आपको क्या करना है, आपस में इंटरचेंज करना है और नंबर्स को इंटरचेंज करेंगे तो हम क्या करेंगे, सेम अप्रोच फॉलो करेंगे। यानी कि अगर हम बात करें 48 को जब हम क्या करेंगे यहाँ पे 39 से रिप्लेस करेंगे तो, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं 78 डिवाइडेड बाई अगर आप 39 करोगे तो वैल्यू मिलेगी आपको 2, मल्टीप्लाइड बाई 8 यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस 26 मल्टीप्लाइड बाई 7 और हमने 39 को रिप्लेस किया था किससे, 48 से, तो माइनस का हो जाएगा 48, फिर ये हो जाएगा plus 45 plus 15 equals to 210। ये आपका प्रॉपर इक्वेशन बनेगा इन नंबर्स को रिप्लेस करने के बाद। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे ये टू टाइम्स में जाएगा, फिर टू एट जा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बन जाएगा ये 16, फिर यहाँ पे अगर हम बात करें ट्वेंटी सिक्स इंटू सेवन की तो पच्चीस गुणे सात कर लेते हैं, तो पच्चीस गुणे सात करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी आपकी पच्चीस गुणे आठ होती है दो सौ, यानी कि एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर में हम सात जोड़ देंगे तो वन एट्टी टू। फिर अगर हम बात करें तो माइनस का यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 48 और प्लस की बात करें तो 15 और 45 हो जाएगा 60। देखते हैं क्या ये वैल्यू 210 बनती हुई दिखाई दे रही है या नहीं दिखाई दे रही। तो यूनिट डिजिट की अगर हम बात करें तो 6 2 8, 8 में से 8 घटाओगे तो 0। फिर हम बात करें तो 1 और 8 9, 9 और 6 15, 15 में से 4 घटाओगे तो बचेगा 11, कैरी जाएगा 1, तो 1 और 1 यहाँ पे 2, यानी कि 210 क्लियरली आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो फटाफट से देखते हैं कि किन ऑप्शंस को हम यहाँ पे होल्ड पे रख सकते हैं। पहले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो 23 डिवाइडेड बाई 9 क्या करेंगे हम इसको होल्ड पे रख सकते हैं, एक होल वैल्यू बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। दूसरे ऑप्शन की बात करें तो 483 डिवाइडेड बाई 23, तो इसको हमें चेक करना है कि क्या 483 23 से डिविजिबल है या नहीं है। दो बार में जाएगा 46, यानी कि 21 बार में ये क्या हो जाएगा डिविजिबल होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको माइनस का 93 प्लस का 16 मल्टीप्लाइड बाई 4 इक्वल्स टू 50 बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी कितनी 64, यहाँ पे हो जाएगा 93, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा 21, तो यहाँ पे बात करें तो हो जाएगा 4 1 5, 5 में से 3 गया 2, यानी कि यूनिट डिजिट हमें बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। करेक्ट तो हमने सॉल्व किया है, यहाँ पे सोलह चौके चौंसठ, चार एक पाँच, पाँच में से तीन गया 2, यूनिट डिजिट हमें बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है, तो यानी कि हम जाएंगे यहाँ पे अगले ऑप्शन के साथ। अगले ऑप्शन के साथ अगर हम जाते हैं तो अच्छा हम गड़बड़ कर दिए कुछ, जा रहे थे हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी के साथ और साइन शायद मैंने ले लिया ऑप्शन नंबर ए का, फिर से देख लेते हैं।
यहाँ पे आया वैल्यू कितना, ट्वेंटी वन, फिर हमने लगाया माइनस का नाइन्टी थ्री, फिर प्लस का, फिर मल्टीप्लाई, ठीक है, करेक्ट है। अब बात करेंगे यहाँ पे अगले ऑप्शन की, तो अगले ऑप्शन में इक्वल्स टू आपका यहाँ पे मिड में है, तो हम इसको होल्ड पे रखेंगे। फिर हम जाएंगे ऑप्शन नंबर डी के साथ। ऑप्शन नंबर डी के साथ जाते हैं तो यहाँ पे वैल्यू मिलेगा हमें कितना, इक्कीस। फिर यहाँ पे हमें मिलेगा प्लस का नाइन्टी थ्री और माइनस का मिलेगा सिक्सटीन इंटू फोर, यानी कि यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी चार नौ दो ग्यारह एक सौ चौदह माइनस सिक्सटी फोर, जो कि आपको क्लियरली यहाँ पे फिफ्टी बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो यहाँ पे मैंने आपको ठीक ठाक नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करा दी है, साथ ही साथ आपको यह भी बता दिया है कि एग्जाम में आप किस अप्रोच को फॉलो करेंगे, कौन सा तरीका आपको अपनाना है जिससे आप क्वेश्चन को मिनिमम टाइम में बना पाएं। इसके अलावा अगर हम बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को कोर्स कंप्लीट होने के बाद हम लोग प्रैक्टिस सेशन लेकर के आएंगे, तो प्रैक्टिस सेशन में मैं आपको कुछ भी बेसिक जानकारी वहां पे क्वेश्चन के साथ में साझा नहीं करने वाला हूं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग लेक्चर में सारे बेसिक्स और कॉन्सेप्ट्स को सीख चुके हैं। तो वहां पे जो आपका एग्जाम में अप्रोच होना चाहिए किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का, उसके ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। बात करें अगर यहाँ पे हम अगले पूछे गए प्रश्न की, तो अगला प्रश्न भी हम लोग देख लेते हैं फटाफट से, यहाँ पे हम लोग इसको भी सॉल्व करेंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शंस को होल्ड करने की, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको चौथे नंबर पे क्या दिखाई दे रहा है, चौथे नंबर पे डिवाइडेड बाई दिखाई दे रहा है, यानी कि ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी फाइव। फिर मल्टीप्लाई आपको दिखाई दे रहा है पच्चीस गुणे सात करोगे तो हो जाएगा एक सौ पिचहत्तर। फिर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है माइनस का चालीस और प्लस का पाँच, यानी कि एक सौ पिचहत्तर में चालीस घटाओगे प्लस का पाँच लोगे तो यहाँ पे वैल्यू आपको दो सौ दस बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है, यानी कि हम मूव करेंगे कहाँ, अगले ऑप्शन की ओर। देख लेते हैं फटाफट से, एक पच्चीस गुणे सात एक सौ पिचहत्तर माइनस कर दिए हैं यहाँ पे, माइनस का चालीस, फिर प्लस की बात करें तो प्लस बीस बटे चार यानी कि पाँच, यानी कि यहाँ पे आपको दो सौ दस बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। बात कर लेते हैं अगले ऑप्शन की। अगले ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपका अगेन फाइव, यहाँ पे वन सेवेंटी फाइव प्लस का फोर्टी और माइनस का फाइव, एक सौ पचहत्तर प्लस चालीस, तो यहाँ पे क्लियरली आपको पचहत्तर में से पाँच घटा दो, एक सौ सत्तर प्लस चालीस करोगे तो दो सौ दस आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि आप जाएंगे किसके साथ में, ऑप्शन नंबर बी के साथ में। बात करते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन की। अगले अगर यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात करें तो सभी में डिवाइडेड बाय आपको फर्स्ट नंबर पे दिखाई दे रहा है। पहले ऑप्शन को हम होल्ड पे रख सकते हैं, इक्वल्स टू आपका लास्ट में नहीं है। बाकी के ऑप्शंस के साथ में हम जाएंगे, यहाँ पे यूनिट डिजिट का भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूज करेंगे। यूनिट डिजिट के हेल्प से कहीं ना कहीं अपना टाइम बचा पाएंगे। तो बात करें अगर हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू की, तो ये हो जाएगा आपका डिवाइडेड बाय, फिर आपको देखने को मिलेगा मल्टीप्लाई, फिर आपको देखने को मिलेगा प्लस और फिर माइनस। यूनिट डिजिट चेक करना है जीरो। तो अगर आप बात करेंगे यहाँ पे एक सौ चालीस से एक सौ चालीस होता है दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी में से अट्ठाईस घटा दोगे तो मिल जाएगा दो सौ बावन, ठीक है, यानी कि ये आपका जाएगा अट्ठारह बार में।
अट्ठारह और गुणा करना है आपको आठ से, तो आठ अठाई चौंसठ, यूनिट डिजिट मिल गई चार। चार में से आप क्या करोगे, छः घटाओगे तो यूनिट डिजिट आपको कभी भी जीरो बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि हम जाएंगे अगले ऑप्शन के साथ। अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी में भी आपको लगभग लगभग इक्वेशन सेम दिखाई दे रही है, यानी कि ये जाएगा आपका अट्ठारह बार में, अट्ठारह गुणे आठ करोगे, फिर आपको करना है माइनस का हंड्रेड और फिर आपको करना है प्लस का सिक्सटीन। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आठ अठाई चौंसठ, चौंसठ और छः करोगे तो हो जाएगा आपका छः चार दस, दस में से दस जाएगा, बन सकता है। तो यहाँ पे हो जाएगा आठ अठाई चौंसठ का चार और आठ एक कम आठ और छः चौदह, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस प्लस सोलह करोगे तो वैल्यू हो जाएगी एक सौ साठ, माइनस सौ करोगे तो वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी, यानी कि यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए साइन को रिप्लेस करना है, कौन से दो साइन को हम रिप्लेस करें कि इक्वेशन हमारा क्या हो जाए, करेक्ट हो जाए। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो अगर हम बात करें साइन के रिप्लेसमेंट की तो डिवाइडेड बाई और प्लस, तो अगर यहाँ पे हम डिवाइडेड बाई की जगह पे प्लस करते हैं, प्लस की जगह पे डिवाइडेड बाई करते हैं तो एक होल डिजिट हमें बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि पहले ऑप्शन को हम लोग करेंगे यहाँ पे एलिमिनेट या फिर होल्ड। दूसरे ऑप्शन की बात करें तो माइनस और डिवाइडेड बाई, माइनस की जगह अगर हम यहाँ पे डिवाइडेड बाई रखते हैं तो तेरह दामा एक सौ तीस और बचेगा कितना यहाँ पे छब्बीस, तो तेरह दूनी छब्बीस, यानी कि ये बारह बार में आपका डिविजिबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर प्लस करेंगे नाइन इंटू एटीन और यहाँ पे हम लोग रखेंगे माइनस का फाइव और देखेंगे क्या वैल्यू हमें वन सिक्सटी नाइन बनती हुई दिखाई दे रही है। तो यूनिट डिजिट से अगर इसको हम चेक करें तो नौ अठे बहत्तर, दो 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 चार, चार में से पाँच जाएगा नौ, यूनिट डिजिट से भी आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इसको हम वेरीफाई भी कर लेते हैं, यानी कि नौ गुणे अट्ठारह करेंगे तो नौ दहम्मा नब्बे और नौ दहम्मा नब्बे माइनस अट्ठारह, यानी कि एक सौ अस्सी में से दस घटाएंगे तो एक सौ सत्तर और एक सौ सत्तर में से आठ घटाएंगे तो एक सौ बासठ, एक सौ बासठ प्लस बारह यानी कि वन सिक्सटी टू प्लस हम करेंगे ट्वेल्व तो हो जाएगा वैल्यू वन सेवेंटी फोर और वन सेवेंटी फोर माइनस फाइव करेंगे तो वैल्यू हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, जो कि करेक्ट बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग अगले टॉपिक यानी कि missing number की। तो missing number से रिलेटेड जो भी बेसिकली लॉजिक है उसको ऑलरेडी मैंने सीरीज के चैप्टर में कवर अप किया हुआ है। यहाँ पे हम लोग केवल कुछ क्वेश्चन के साथ में क्या करेंगे, डील करेंगे, यानी कि क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। यहाँ पे किन लॉजिक्स के तहत क्वेश्चन आपके बनते हैं, जो आपका स्क्वायर है, क्यूब है, सभी चीजों के ऊपर ऑलरेडी मैंने आपके सीरीज चैप्टर में डिस्कशन किया हुआ है।
तरीके की बात करें तो यहाँ पे बेसिकली दो तरीका हो सकता है, यानी कि रो वाइज हो सकता है, कॉलम वाइज हो सकता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें रो वाइज अगर हमें बड़ा नंबर देखने को मिलता है तो हम रो वाइज यहाँ पे सॉल्व करेंगे, कॉलम वाइज हमें बड़ा नंबर देखने को मिलता है तो हम कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। और कई बार दोनों ही तरीके से हमें यहाँ पे बड़े नंबर बनते हुए दिखाई देते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें उन क्वेश्चंस पे फिर टाइम देना है। और ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि कसम नहीं खाना है कि आज या तो क्वेश्चन रहेगा या तो हम रहेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। एक limited time within a minute बनता है तो ठीक है, नहीं बनता तो क्या करेंगे, मार्क फॉर रिव्यू। लास्ट में आपके पास जो भी टाइम बचा है आप उसको पूरा समय इन्हीं क्वेश्चंस पर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर आप रीजनिंग को पहले अटेम्प्ट कर रहे हैं या मान लीजिए लास्ट में भी कर रहे हो, कोई फर्क नहीं है, लेकिन आप इन क्वेश्चंस पे जरूरत से ज्यादा समय नहीं देंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन में अगर इसको हम करें फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन करें तो इलेवन बन जा रहा है। <coughs> सॉरी, यहाँ पे अगर हम बात करें तो बारह गुणे ग्यारह करें तो होता है कितना, एक सौ बत्तीस प्लस एक करें तो एक सौ तैंतीस, आठ सते छप्पन प्लस एक करेंगे सत्तावन, यानी कि यहाँ पे अगर आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आसान सा क्वेश्चन है, देखते ही यहाँ पे आप लॉजिक पिक कर सकते हैं और इन लॉजिक्स के ऊपर हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया हुआ है। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। सात पांच बारह माइनस एक करेंगे ग्यारह, पांच दूनी दस माइनस एक करेंगे नौ, इक्कीस गुणे चौबीस काफी बड़ा नंबर हो जाएगा, माइनस एक करने से बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे रो वाइज, पांच दूनी दस का डबल बीस प्लस एक, सात पचे पैंतीस का डबल नहीं बन रहा है। और क्या हो सकता है यहाँ पे तरीका, बात कर लेते हैं स्क्वायर की। पांच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, दो का स्क्वायर कितना होता है चार, दोनों का डिफरेंस कितना होता है इक्कीस, सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, फोर्टी नाइन, माइनस पच्चीस करोगे तो नौ में से पाँच गया चार, चौबीस बनता हुआ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ग्यारह की बात करें तो स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, नौ का स्क्वायर होता है कितना इक्यासी, एक में से एक गया जीरो, बारह में से आठ गया चार, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। आसानी से बन गया। बस करना क्या है आपको, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाना है एग्जाम में। यहाँ पे अगर हम बात करें सात छः तेरह प्लस सात बीस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ दो ग्यारह प्लस नौ बीस, ठीक है। देखिए इन दोनों को हमने क्या किया, सम किया, कितना आ गया थर्टीन, और प्लस हमने कर दिया सेवन को, तो मिल गया हमें कितना ट्वेंटी। इन दोनों का हमने क्या किया, सम किया, तो मिल गया हमें कितना ग्यारह, और प्लस इसमें क्या कर दिए नाइन कर दिए, तो मिल गया हमें कितना twenty. In the same way यहाँ पे इस नंबर और इस नंबर का हमें सम करना था, फिर से अगेन इस नंबर को हमें ऐड करना था। तो अगर यहाँ पे हम ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आप क्लियरली दे सकते हैं कि हमें एक ऐसा नंबर लेना है जिसका डबल बारह में हम जोड़ें तो हमें मिल जाए कितना बीस, और वो नंबर यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है फोर, यानी कि फोर का डबल करोगे तो एट और एट प्लस ट्वेल्व करोगे तो ट्वेंटी यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर बनेगा। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की।
चार तिहाई बारह दूनी चौबीस माइनस तीन। चलो सारे नंबर्स का करते हैं मल्टीप्लाई, फोर इंटू थ्री इंटू टू और माइनस कर देते हैं ये वाली वैल्यू, यानी कि चार तिहाई बारह दूनी चौबीस माइनस तीन करने पे यहाँ पे बन रहा है आपका इक्कीस। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सात चौक अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन में से चार घटाओगे तो बनेगा बावन, लेकिन यहाँ पे अगर हम तीन घटाते हैं तो यानी कि एक पर्टिकुलर नंबर को अगर हम माइनस करते हैं तो बनेगा यहाँ पे तिरपन, यानी कि सभी नंबर्स का मल्टीप्लाई माइनस थ्री करेंगे तो हमें मिलेगा नंबर फिफ्टी थ्री। यहाँ पे अगर हम देखें तो पाँच दूनी दस यानी तीस, माइनस की बात करें एक पर्टिकुलर नंबर जो कि क्या था थ्री था, तो यहाँ पे हमें मिलेगा ट्वेंटी सेवन, जो कि क्लियरली यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी करना क्या था, सभी नंबर्स का मल्टीप्लाई करके माइनस तीन करना था, तो ये आपको मिड वाली वैल्यू बनती हुई दिखाई देगी। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, नौ पचे पैंतीस माइनस सोलह प्लस एक। अगले ऑप्शन को अगर हम देखें तो सात छः बयालीस, सात छः तेरह, ठीक है, कुछ नहीं। देखो यहाँ पे इन दोनों नंबर्स का है मल्टीप्लाई और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है इन दोनों नंबर्स का सम। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पे five plus four nine, six seven ज़ा forty two, six plus seven thirteen, in the same way आठ सते छप्पन यानी कि एट सेवन ज़ा fifty six, eight plus seven fifteen, यानी कि आंसर हो जाएगा यहाँ पे fifty six, option number D. बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले टॉपिक यानी कि डिक्शनरी ऑर्डर की। डिक्शनरी ऑर्डर पर बेस्ड क्वेश्चंस की काफ़ी आसान होता है और मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा कुछ कठिनाई होने वाली है क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो इन्हें हमें क्या करना होता है, डिक्शनरी ऑर्डर पर बेस्ड, यानी कि जो भी आपका डिक्शनरी में सीक्वेंस देखने को मिलेगा इन पर्टिकुलर वर्ड्स के लिए, उस सीक्वेंस में हमें क्या करना होता है, लगाने लगाना होता है इन दिए गए वर्ड्स को। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सी ई आर आपके सभी में क्या है, कॉमन है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे सबसे छोटे एलिमेंट की तो आपको ई दिखाई दे रहा है, ई दिखाई दे रहा है और ई के बाद बी दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा टू, सबसे पहले नंबर पे आपको देखने को मिलेगा टू, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शन की तो ऑप्शन में सभी में आपको टू दिखाई दे रहा है, तो टू के लिए यहाँ पे आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। बात करेंगे हम इसके बाद वाले एलिमेंट्स की। इसके बाद वाले अगर हम एलिमेंट्स की बात करें तो लास्ट में भी आपको दो में दो ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है थ्री, दो ऑप्शन में दिखाई दे रहा है फोर। अगर लास्ट में सभी ऑप्शंस में आपको अलग नंबर दिखाई दे रहे होते तो हम क्या करते, सबसे लास्ट में आने वर्ड को ही पहले यहाँ पे पिक करते और उसी के बेसिस पे हम लोग आंसर मार्क कर सकते थे। ठीक है, तो सबसे पहले हो जाएगा टू, टू के बाद अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका फोर।
टू के बाद फोर एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर सी में। बाकी को बनाने मत लग जाना, ठीक है। आगे मूव ऑन करना नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि यहाँ पे टाइम आपको बचाना है। ये सब क्वेश्चन क्या है, चुटकियों में विद इन फाइव सेकंड आपको सॉल्व करना है और आगे बढ़ जाना है। ये नहीं कि आराम से शिद्दत से पूरा उसको बना रहे हैं, चेक कर, इतना आपको करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे सी ई आर सब में क्या है, कॉमन है, फिर ई के बाद आएगा बी पहले, फिर ई के बाद आएगा एम, यानी कि टू फोर के साथ में आपको एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। यहाँ पे मैं आपको वेरीफाई करके दिखा रहा हूँ, आपको एग्जाम में वेरीफाई करने के लिए वेट नहीं करना है। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके बाद, तो इसके बाद दोनों में टी दिखाई दे रहा है, टी के बाद आएगा ए, यानी कि इसके बाद आपको देखने को मिलेगा फाइव, फिर आपको देखने को मिलेगा वन और एट लास्ट आपको देखने को मिलेगा थ्री, जो कि क्लियरली आप ऑप्शन नंबर सी में देख पा रहे हैं, ठीक है। तो आपको एग्जाम में इतना करने की आवश्यकता नहीं है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में आपको आर सब में कॉमन दिखाई दे रहा है, तो आर के बाद सबसे पहले आएगा ई, ई के बाद ए, ए के बाद डी, यानी कि सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा फोर, फोर के बाद देखने को मिलेगा फाइव। तो फोर और फाइव के साथ में यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। तो इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको देखने को मिलेगा ओ, यानी कि थ्री, फोर फाइव थ्री के साथ में जाएंगे ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ जाना है, पूरा आपको वेरीफाई करने के लिए रुकना नहीं है। फिर आपका आएगा यू बी यानी कि वन और फिर मिलेगा आपको देखने को टू। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले हम पी और ई वाले ऑप्शन के साथ में आएंगे, जिसमें पहले एन आएगा, तो यानी कि पहले आएगा थ्री फिर आएगा वन। थ्री और वन की बात करें तो आपको यहाँ पे दो विकल्प देखने को मिल रहे हैं, तीन विकल्प देखने को मिल रहे हैं। और थ्री और वन के बाद अगर हम बात करें तो पी और ई वाले हो गए, फिर उसके बाद पी आर वाले दिखाई दे रहे हैं, तो ई के बाद आएगा एस, यानी कि फिर आएगा टू, फिर आएगा फाइव, यानी कि three one two five, three one two five के साथ में आपको एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर ए। और एट लास्ट की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा फोर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं तो एम आई सी के साथ में हम लोग जाएंगे, सबसे पहले देखने को मिलेगा अपने को तीन, तीन के बाद अगर हम बात करें तो एम आई एन यानी कि हम लोग जाएंगे पांच के साथ में, तो तीन और पांच के साथ में दो विकल्प देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो हम लोग जाएंगे वन के साथ में, यानी कि एम आई एस के बाद में ए देखने को मिल रहा है, तो तीन पाँच एक की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए में आपको देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इतना ही करना है आपको, पूरा का पूरा सीक्वेंस लगाने की जरूरत नहीं है, आप अपना टाइम बचाइए, आगे मूव ऑन करिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाएगा आपका डब्ल्यू और ओ के डब्ल्यू एच, यानी कि सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा तीन। फिर हम बात करेंगे अगर डब्ल्यू ओ की, तो डब्ल्यू ओ के साथ में यहाँ पे आपका आर के, यानी कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पांच। तीन और पांच की बात करें तो केवल और केवल एक विकल्प है, option number C. Option number C क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न का। तो ये तरीका है डिक्शनरी ऑर्डर में कैसे आप अपना समय बचा सकते हैं, कैसे क्वेश्चन को विद इन सेकंड्स आप सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर।
बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो आपको सब में T E T E T E दो ऑप्शंस को छोड़ करके, तो यानी कि टी ए एम ए के साथ हम पहले जाएंगे तो पहले हो जाएगा यहाँ पे फोर, फिर हो जाएगा फाइव। और फोर और फाइव की बात करें तो फोर और फाइव आपको ऑलमोस्ट हर एक ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। फोर और फाइव के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे बचते हैं आपके टी ई आर वाले वर्ड्स, और यहाँ पे हो गया आपका टी ई एम वाला, यानी कि सबसे पहले आएगा यहाँ पे थ्री। तो फोर फाइव के बाद में थ्री आपके तीन विकल्पों में देखने को मिल रहे हैं, यानी कि ये भी हो गया आपका एलिमिनेट। अब बचे यहाँ पे अपने पास तीन ऑप्शन, यानी कि इनमें भी हम पहले एम वाले को प्रेफरेंस देंगे, तो जिनमें आ जाएगा पहले आपका वन, फिर आपका आ जाएगा टू, फिर आपका आ जाएगा सिक्स, यानी कि four five three one two six, four five three one two six, option number A क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ये हो गए आपके यहाँ पे कुछ टॉपिक्स जिनमें हम लोगों ने डिस्कस किया logical sequence of words, mathematical operations, missing numbers और अगर हम बात करें तो डिक्शनरी ऑर्डर। इसके अलावा जो आपके बचे हुए टॉपिक्स हैं उसको भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च के पहले पहले आपका जो कोर्स है पूरा का पूरा वो कंप्लीट करा दिया जाएगा। फिर वो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, और इसके बाद अगर हम बात करें तो हम लोग केवल और केवल फोकस करेंगे किस पर, प्रैक्टिस पर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.